Welcome आइए आपको फिर स्वागत है एक लेटेस्ट Update के साथ, एक Breking News के साथ। मैं हूं दीपक सिंह और आज की इस क्लास में हम बात करने वाले हैं एग्रीकल्चर सुपरवाइज़र के फाइनल रिजल्ट या मैरिट लिस्ट से संबंधित जितनी भी यहाँ पर आपके माइंड में थ्योरी चल रही है, क्वेश्चन चल रहे हैं, उन्हीं को यहाँ पर हम कवर करेंगे। जैसे कि कट ऑफ क्या रह सकती है, किस डेट को रिजल्ट आ सकता है और कोर्ट का फैसला क्या रहा था या फिर क्या रह सकता है। ठीक है, इन्हीं पहलुओं के हम बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक आपको ज़रूर देखना है। ठीक है, तो चलिए क्लास को स्टार्ट करेंगे। इससे पहले जो भी नए स्टूडेंट है वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पास के बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे, ताकि आने वाली जितनी भी यहाँ पर लेटेस्ट Update है, क्लासेज है, उनका नोटिफिकेशन आपको साथ साथ मिलता रहे। ठीक है, चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो ये यहाँ पर आपको पता है Upen yadav है, इनका तो आपने ट्विटर पेज है ये चेक कर ही लिया होगा कि इनके अकॉर्डिंग जो फाइनल रिजल्ट है ये कब आ सकता है, 12 मार्च से पहले। अब 12 मार्च से पहले तो बहुत सारी डेटें आती है, लेकिन यहाँ पर याद रखिएगा जो सबसे ज़्यादा जो चांसेस बन रहे हैं वो किस डेट को बन रहा है, उसी के बारे में यहाँ पर ये क्या है, बेरोज़गार संघ के अध्यक्ष है, तो इन्हीं के बेरोज़गार संघ है उन्हीं में याद रखिएगा एक प्रदेश अध्यक्ष भी है Radhe Meena, जो कि दौसा के निवासी है, उनके द्वारा यहाँ पर डेट को अनाउंस किया गया है, तो वो भी यहाँ पर हम देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो Radhe Meena है, इन्होंने बताया था कि आज स्टेनोग्राफर भर्ती 2018 के अंक डाल दिए गए हैं, अब बहुत जल्द 9 मार्च को, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो हाईलाइटेड है कि 9 मार्च को कृषि पर्यवेक्षक भर्ती 2021 का अंतिम परिणाम जारी होगा। अगर 9 मार्च को नहीं आता है किसी कारणवश तो 11 मार्च को आपका जो फाइनल रिजल्ट है या मैरिट लिस्ट है वो पक्का आ जाएगी। ठीक है, तो अब यहाँ पर याद रखिएगा ऑफिशियल डेट आपको पता चल चुकी है कि 9 मार्च को लगभग आ सकता है। ठीक है, जितनी भी यहाँ पर संभावनाएं हैं, अब यहाँ पर मैं ये तो नहीं कहूँगा कि 100% है, 90% है, ये तो बोर्ड वाले जाने या फिर उनसे जो बात करते हैं वो जाने। ठीक है, अपन इसमें कुछ नहीं कह सकते, जो भी यहाँ पर इन्फॉर्मेशन आती है वो आपको यहाँ पर हम बता सकते हैं। ठीक है, तो इनके अकॉर्डिंग है ये 9 तारीख को आ सकता है। और जैसा कि आप सभी को पता है Upen yadav ने भी यही कहा था कि 12 मार्च से पहले, और 12 मार्च को तो आपको पता है सैटरडे है, सैटरडे को ऑफिस बंद रहता है, तो 12 मार्च को तो वैसे भी नहीं आ सकता। तो या तो 9 तारीख की संभावना बन रही है या फिर 11 तारीख की संभावना ही बन रही है कि आपका जो मैरिट लिस्ट है ये या तो 9 तारीख को आएगी या फिर 11 तारीख को आएगी। लेकिन जो सबसे ज़्यादा चांसेस यहाँ पर बन रहे हैं वो 9 मार्च या फिर आप 8 से 9 मार्च ले सकते हो, क्योंकि लगभग एग्रीकल्चर के जो काम होते हैं मेरिट वाले ये मंगल को होते हैं। ठीक है, तो 8 को यहाँ पर मंगल पड़ रहा है, तो लगभग चांसेस है 8 से 9 तारीख। ठीक है, और बाकी तो वैसे तो बोर्ड वाले ही जाने कब वो निकालते हैं, कब उनको देना है। ठीक है, लेकिन आप चेक करिएगा एग्रीकल्चर की जो मैरिट लिस्ट है ये लगभग वेडनेसडे या फिर मंगल को ही डलती है। ठीक है, हमारा आकलन ये कहता है, बाकी तो कोई यहाँ पर श्योर नहीं है, सौ परसेंट तो कोई श्योर नहीं हो सकता कि उसी डेट को आएगा, ठीक है। चलिए ये हो गया है कब आ सकता है उसके बारे में बात। अब यहाँ पर बात करेंगे कि जैसे कि मान लीजिए कोर्ट का क्या हुआ था, क्योंकि आप सभी को पता है कोर्ट ने अपना जो भी फैसला है ये सार्वजनिक नहीं किया है, तो इसका क्या मतलब है, क्या कोर्ट का फैसला आएगा या फिर नहीं आएगा। तो अब यहाँ पर याद रखिएगा, जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे हो कि कृषि पर्यवेक्षक के फाइनल रिजल्ट पर काम चल रहा है, क्योंकि आप सभी को पता है वीडियो है तो वीडियो का जस्ट इसके बाद आएगा, क्योंकि एग्रीकल्चर सुपरवाइजर का पहले आएगा और उसके बाद में ही वीडियो का आएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि कृषि पर्यवेक्षक अगर फाइनल रिजल्ट तैयार हो रहा है तो इससे तो मामला सीधा क्लियर है कि कोर्ट का या तो फैसला बोर्ड वालों को सीधा बता दिया गया है। ऐसा कोई ज़रूरी तो नहीं है कि कोर्ट अपना जो फैसला है वो सीधे सार्वजनिक करे, ऐसा तो कोई रूल है नहीं। अगर मान लीजिए उन्होंने ऐसा कर दिया है कि कोर्ट वालों ने सीधा बोर्ड वालों को बोल दिया है कि ये चेंज है या फिर कोई भी चेंजेस नहीं है, या आप फाइनल रिजल्ट निकालिए, ठीक है। अगर कोई चेंज होता है तो वो तो फाइनल रिजल्ट भी यहाँ पर रखा जाता है, क्या रिजर्व या तो कम सीटों पर निकाला जाएगा, या फिर याद रखिए अगर मान लीजिए एक या दो क्वेश्चन में अगर चेंजेस है तो इससे क्या हो सकता है, पूरा रिजल्ट भी चेंज हो सकता है। मतलब फाइनल रिजल्ट तो यहाँ पर आने की संभावना भी नहीं बनती, क्योंकि उसमें वापस डीवी कराया जाता है। कुछ स्टूडेंट होते हैं लाइन पर, उनको निकाला भी जाता है और कुछ लाइन पर स्टूडेंट रहते हैं जिनको लिया भी जाता है, ठीक है। तो समझ सकते हो अगर एक भी क्वेश्चन यहाँ पर चेंज होता है तो फाइनल रिजल्ट को भी रोका जा सकता था। आशा यही जता रहा है कि कोई भी यहाँ पर क्वेश्चन में चेंज नहीं हुआ है, तभी मैरिट लिस्ट यहाँ पर आने की संभावना है। जैसे कि आप यहाँ पर डेट दे सकते हो नौ मार्च ग्यारह मार्च, ठीक है। तो ये जो डेटें बता रही है, जो आकलन यहाँ पर कहता है कि कोर्ट का मामला है वो रफा दफा हो चुका है और कोई भी क्वेश्चन यहाँ पर चेंज किए नहीं गए हैं कोर्ट की ओर से। जो चल रहा है सिचुएशन उसके अकॉर्डिंग ये मान सकते हैं, अदरवाइज़ देखते हैं क्या होता है। क्योंकि इसके रिगार्डिंग मैंने बात भी की थी कुछ स्टूडेंटों से या फिर कुछ स्टाफ वालों से, उन्होंने भी यही बोला था कि कोई चेंजेस नहीं है तभी तो मैरिट लिस्ट आ रही है, अदरवाइज़ मैरिट लिस्ट तो नहीं आती। क्योंकि आप सभी को पता है अगर क्वेश्चन चेंज होते हैं तो मैरिट लिस्ट नहीं आते, बल्कि क्या आता है, रिवाइज रिजल्ट आता है, ठीक है, रिवाइज रिजल्ट आता है, मैरिट लिस्ट नहीं आती। ओके, तो आई थिंक आप समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, कट ऑफ क्या रह सकती है। तो अब यहाँ पर एक विक्रांत कौशिक है जो कि रिपोर्टर भी है और आपके शुभचिंतक भी है, ठीक है। तो उनके द्वारा यहाँ पर फाइनल कट ऑफ बताई गई है कि क्या रह सकती है आपकी final cut off agriculture supervisor की, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अब इनके द्वारा कितना यहाँ पर आकलन किया गया है कि इनको ये भी पता है कि 270 के ऊपर तीन स्टूडेंट है, ठीक है। तो अब इनका कहाँ से इन्होंने रिपोर्ट की थी, कैसे इन्होंने अंदाज़ा लगाया है, ये तो इनको ही पता, लेकिन इनके द्वारा जो यहाँ पर बताई गई है वो मैं सीधा यहाँ पर बताता हूँ कि जो सामान्य है, जनरल है, इसकी कट ऑफ रह सकती है पुरुषों की दो सौ उनतीस से 231 नंबर, महिलाओं की यहाँ पर रह सकती है 224 से 225 नंबर, ठीक है। ये होती है जनरल की कट ऑफ। इसके बाद में हम बात करेंगे ओबीसी की कट ऑफ। तो कुल सेट यहाँ पर 416 है। कट ऑफ यहाँ पर बताइए इन्होंने पुरुषों की 226.4589%, महिलाओं की यहाँ पर बताई है 221.321, ठीक है। ये सभी मार्क्स में दिए गए हैं, नोट परसेंटेज में दिए गए हैं, आप सभी को भी देते ये। तो ई डब्ल्यू एस की अगर बात करेंगे, कुल सीटें यहाँ पर इन्होंने बताई है एक सौ निन्यानवे, कट ऑफ बताई है पुरुषों की 208 नंबर, महिलाओं की बताई है यहाँ पर एक सौ छियासी नंबर। अब यहाँ पर इतना भी अंदाज़ा लगा सकते हो कि इन्होंने पॉइंटों में भी यहाँ पर कट ऑफ निकाली है, तो ये किस बेस पर इन्होंने निकाली है ये तो इन्हीं को पता, ठीक है। लेकिन आई थिंक यहाँ पर जितना भी यहाँ पर मार्जिन रखा गया है क्वेश्चंस का, नंबरों का, वो सटीक भी रह सकता है, क्योंकि याद रखिएगा ज़्यादा कट ऑफ यहाँ पर नहीं जाने वाली है आपकी मैरिट लिस्ट में। वो तो सीधा अगर बात करूँगा तो आठ से दस नंबर है, अगर जिसके है आठ नंबर भी है वो सेफ जोन में है, और ये लाइन इनके द्वारा भी बोली गई है। और ये तो हमने पहले भी बता दी थी कि आठ से दस नंबर जिसके है वो सेफ जोन में आ रहे हैं, बाकी फाइनल रिजल्ट आप देख ही देखने ही वाले हो, ठीक है। ए डब्ल्यू एस के यहाँ पर बात कर चुके हैं, इसके बाद में बात करेंगे एस सी। तो एस सी की कुल सीटें यहाँ पर बताई गई है पाँच सौ चौवन, कट ऑफ यहाँ पर पुरुषों की रहने वाली है दो सौ चार, महिलाओं की रहने वाली है एक सौ सतहत्तर। इसके बाद में बात करेंगे एस टी, तो एस टी की यहाँ पर कुल सीटें हैं, सॉरी एस सी और एस टी दोनों की यहाँ पर सीटें कंबाइन की गई है इन्होंने पाँच सौ चौवन, कट ऑफ यहाँ पर है पुरुषों की एस टी में दो सौ छः नंबर, महिलाओं की यहाँ पर है एक सौ बयासी नंबर, ठीक है। इसके बाद में हम आते हैं एम बी सी, तो एम बी सी की यहाँ पर कुल सीटें हैं 99, कट ऑफ है यहाँ पर पुरुषों की है 217 से 219 नंबर, महिलाओं की यहाँ पर रखी गई है एक सौ सड़सठ पॉइंट टू थ्री वन महिलाओं की यहाँ पर रखी गई है। शहर या जनजाति की अगर बात करेंगे, कट ऑफ यहाँ पर रखी गई है पुरुषों की 40 नंबर, महिलाओं की रखी गई है 25 नंबर। अब ये किस हद तक सही है ये तो आप फाइनल रिजल्ट में ही आपको पता चलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर याद रखिएगा इन्होंने नोट भी यहाँ पर लिखा है कि जो अभ्यर्थी अपनी कट ऑफ से सात मार्क्स ज़्यादा है वो सुरक्षित है, मतलब सेफ जोन में है। यह संभावित कट ऑफ है, इसमें एक से दो नंबर का फ़र्क आ सकता है। मतलब यहाँ पर याद रखिएगा, यहाँ पर जो भी यहाँ पर कट ऑफ अभी तक आपको बताई गई थी वो विक्रांत कौशिक के द्वारा ही बताई गई थी। इन्होंने यहाँ पर डाटा हमें सबमिट किया था कल, ठीक है। तो उसी कट ऑफ को यहाँ पर आपको बताया गया है और इनके अकॉर्डिंग जितने भी यहाँ पर स्टूडेंट है उनके अगर सात नंबर भी ऊपर चल रहे हैं तो वो सेफ जोन में है, ठीक है। और अगर आपको यहाँ पर कट ऑफ दिख रही है, इसमें एक या दो नंबर का ऊपर नीचे हो सकता है, बाकी यही कट ऑफ रहने वाली है इनके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो I think आपको ये कट ऑफ ही पसंद आई होगी, इनकी मेहनत आपको पसंद आई होगी और आपको आज की जानकारी पसंद भी आई होगी कि आपका फाइनल रिजल्ट क्या रह सकता है, कब आ सकता है, कोर्ट का फैसला क्या रहा था, ठीक है। तो अगर आपको जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब तो आपको करना ही करना है, ठीक है। चलिए मिलता है नेक्स्ट Update के साथ, जब तक के लिए अच्छे से पढ़िए, अच्छे से रहिए, मेहनत करते रहिए।